एलो फ्रेंड्स रादे कृष्ण वेलकम बैक टो माई चैनल डेली हैट्स विद अली लक्षमी फ्रेंड्स आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शियर करने वाली हूँ कि हम संत्रे की छिलकों को किस तरह से प्रियोग करें और किस तरह अपनी स्किन को संत्रे की छिलके से हम बहुत ही अच्छी बना सकते हैं फ्रेंड्स लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक चोटी सी रिक्वेस्ट है यह अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब पर लें और बैल आइकन को भी सरूर प्रेस क तो फ्रेंड्स आईए वीडियो शुरू करते हैं संत्रे के छिल्कें को आप छाया में सुखा लें और जब यह बिल्कुल सूख जाएं आप इन्हें मिक्सी के जार में पीस लें बिल्कुल पाउडर फॉर्म में हम इन्हें कर लेंगे और अब आप किसी भी सूखे बरतन में रखकर इन्हें स्टोर कर सकते हैं और जब भी आप यूज करना चाहें उसमें से यूज कर सकते हैं तो मैंने एक कंटेनर लिया है और इसमें मैंने इसे भड़ दिया है तो जब हम यूज़ करेंगे कुछ इस तरह यूज़ करेंगे हम ये मैंने दही ली है दही दो चम्मच ली है मैंने यहाँ पर और इसमें मैंने एक चम्मच संत्रे के छिलके का पाउडर डाला है और एक चम्मच मैंने बेसन डाला है इसमें और एक चम्मच चोकर मिला दिया है और अब यदि मुझे दही और ये मिक्स अच्छा बनाने के लिए, पेस्ट को अच्छा बनाने के लिए, मैंने इसमें थोड़ा सा दही और एड़ कर दिया है, और अब मैं इसे अपने फेस पे अप्लाई करूंगी, जब भी हम किसी भी चीज़ को मुझे लगाएं, तो हमें फेस को बहुत अच्छे धंग से क्लीन कर लेना है, आपके फेस पर मेक अप नहीं होना चाहिए, इसे लगाने के बाद, हम आँखों को और लिप्स को छोड़ देंगे, और उसके बाद हम, अपनी तीन उंगलियों से, फिंगर्स से, इस तरह मसाज करेंगे, बहुत ही हलके हातों से, बहुत हलके हातों से हमें कुछ इस तरह मसाज करनी है, यह मसाज, हम दो मिनिट करेंगे, यह हमारी स्केन को बहुत ही अच्छा बना देता है, और हमारी स्केन में जमे हुई धूल, गंद, जो भी चीज होती है, उसे निकाल देता है, और स्केन को एकदम साफ और चमकदार बनाता है, तो यह है पेस्ट आप वीक में तीन बार यूज कर सकते हैं और इस तरह लगाने के बाद आप 15 मिनिट इसे छोड़ दें, और 15 मिनिट बाद मैं, मैंने देखिए मूँ को फेस को वाश कर लिया है, तो फ्रेंड्स आप कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, और आप मेरी चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दें, ओके थैंक यू फॉर वाचिंग,